फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ एक न्यू रेसिपी जो बच्चों की बहुत ही फेवरेट है और बच्चों को बहुत ही यम्मी लगती है और वो टिफ़िन में भी लेके जाना बहुत ही पसंद करते हैं। चलिए, ये मैंने 250 ग्राम चिकन ले लिया है और इसको डाल दिया है मैंने बॉईल करने के लिए बाउल में और इसको हम बॉईल करने रख देंगे। ये मैंने सिंपल ही चिकन ले लिया हड्डी वाला। अब हम इसके लिए सब्जियों को काट लेते हैं। मैंने ये प्याज को ले लिया है और इसको मैं बारीक बारीक काट लूँगी। और ये मैंने प्याज को काट लिया है। अब वैसे ही हम शिमला मिर्च को भी काट लेंगे बारीक बारीक सा। इसी तरह से हम अपनी सारी सब्जियों को जो भी हमें इसमें डालनी है, आपको जो भी पसंद हो आप उसके हिसाब से सब्जियों को डालें। मैंने सिर्फ शिमला मिर्च का ही इस्तेमाल कर किया है और हरा धनिए का। और ये मेरे सब्जियाँ कट चुकी हैं, शिमला मिर्च, हरा धनिया, लाल मिर्च। और ये मेरा चिकन भी अच्छे से बॉईल हो चुका है और इसको मैंने धो लिया है। अब इसको हम इसकी हड्डियाँ और चिकन को अलग कर लेंगे। आप चाहें तो इसके लिए बोनलेस चिकन भी ले सकते हैं, वो ज़्यादा बेटर रहेगा, हड्डियाँ आपको निकालनी नहीं पड़ेंगी। मेरे पास यही पड़ा हुआ था तो मैंने इसी को इस्तेमाल कर लिया है। अब इसको हम मिक्सर ग्राइंडर में डाल के दरदरा सा कर लेंगे, पीस लेंगे। हाथ से करेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा और अच्छे से होगा भी नहीं, तो मैंने मिक्सर जार में डालकर इसको ग्राइंड कर लिया है अच्छे से। अब इसमें जो भी पीसेस रह जाएंगे उसको हम हाथ से क्रश कर लेंगे या आप फोर्क से भी कर सकते हैं। मैंने इसको हाथ से ही कर लिया है। और चिकन के सैंडविच बहुत ही टेस्टी यमी लगते हैं फ्रेंड्स। अब इसको हम इस तरह से कर लेते हैं, हो चुका है हमारा। अब चलिए चलते हैं अपने गैस की तरफ। अब पैन में डाल दिया है मैंने ऑयल, मैंने सरसों का ही तेल इसमें इस्तेमाल किया है। अब इसमें डाल दी जो मैंने प्याज काटी थी ना, उसी को मैंने इसमें डाल दिया है और इसको मैं फ्राई कर लूँगी। हल्का ही मैं इसको फ्राई करूँगी। ये मेरी प्याज फ्राई हो चुकी है, सेलो फ्राई किया है मैंने इसको। अब इसमें डाल दी है मैंने अपनी सब्ज़ी को, शिमला मिर्च को डाल दिया है, दोनों शिमला मिर्च लाल और पीली को, और हरी मिर्च भी डाल दी है। उसको डाल कर अच्छे से मिक्स कर लिया है। थोड़ा सा इसमें डालूँगी मैं स्वाद अनुसार नमक ये डाल दिया है मैंने। इसको डाल कर अच्छे से मिक्स करके इसको ढक कर मैं लो टू मीडियम फ्लेम पे मैं रख दूँगी एक मिनट के लिए पकने के लिए, ताकि ये मेरी शिमला मिर्च सॉफ्ट हो जाए। ये मेरा मसाला लगभग तैयार हो चुका है, सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे चिकन को भी और चिकन को डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारे जो भी सब्जियां हैं हमारे चिकन में अच्छे से मिक्स हो जाए। मैं इसमें डाल दिया है काली मिर्च पाउडर आधी चम्मच छोटी और डाला है ये ऑर्गेनो मिक्स डाला है मैंने एक चम्मच। अब इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी। अब इसमें डाल देंगे हम हरा धनिया जो हमने काटा था, उसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये हमारा मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे चिकन मसाला और चिकन मसाला मैंने आधी चम्मच डाला है। आप कोई भी मसाला आप जो फ्लेवर पसंद हो वो डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो नहीं डालिए। और डाल दिया है मैंने इसमें नमक, थोड़ा सा और नमक डाल दिया क्योंकि मैंने इसमें चिकन डाला है तो चिकन में थोड़ा कम नमक होगा, तो मैंने इसमें थोड़ा सा नमक और ऐड कर दिया, अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसको हम निकाल लेंगे प्लेट में। अब ये मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब इसमें मिला देंगे, मैंने ये एक चम्मच चीज़ स्प्रेड डाला है और डाली है मैंने दो चम्मच भर के मेयोनीज़। और इसको हम मेयोनीज़ को चिकन में अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैंने इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है और इस चिकन का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। ये हमारा तैयार हो चुका है। चलिए चलते हैं अपने ब्रेड तैयार कर लेते हैं। ये मैंने ब्रेड को ले लिया है और ब्रेड के मैं किनारे निकाल दूंगी और ज़्यादातर बच्चों को किनारे पसंद भी नहीं है और सैंडविच में ज़्यादा अच्छे भी नहीं लगते हैं। और इसी तरह से मैं सारे किनारों को निकाल दूंगी। ये मैंने सारे किनारे निकाल दिए हैं ब्रेड के। आप कोई से भी साइज़ के और जो आप खाना पसंद करते हो वाइट वाले या ब्राउन वाले, वो ब्रेड इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें मैंने लगा दी है मेयोनीज़ लगा दूंगी और मैंने मेयोनीज़ मीडियम ही लगाई है, इसमें कम भी नहीं है और ज़्यादा भी नहीं है। और अगर आपको आपके बच्चों को ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा मेयोनीज़ लगा सकते हैं। और इसमें मैंने थोड़ी थोड़ी सॉस भी डाल के लगा दिया है। ये मेरे ब्रेड तैयार हो गए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे चिकन। चिकन भी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा लगाएं और कम पसंद हो तो कम इसका इस्तेमाल करें।
इसी तरह से मैं अपने ब्रेड पर चिकन लगा दूँगी। देखिए लग चुका है। अब इन पे लगा देंगे हम बटर। हल्का हल्का सा बटर लगा देंगे, क्योंकि बटर लगा हुआ होगा ना, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। बटर के साथ सेकते हैं तो थोड़ा थोड़ा हम बटर लगा देंगे। और देखिए बटर हमारा लग चुका है। चलिए इनको सेक लेते हैं। अभी मैंने पैन रख दिया है गैस पे, उसमें डाल दिए हैं मैंने अपने सैंडविच को। उलट पुलट करके हम इनको सेक लेंगे। और इस तरह से हम अपने सैंडविच बनाएंगे और बच्चों को खिलाएंगे। बहुत ही मज़ा आएगा बच्चों को, बहुत ही शौक़ से खाएंगे वो मज़े से। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने बच्चों को खिलाइएगा और बताइएगा आपके बच्चों को कैसे लगे। और मुझे पूरा यकीन है आपके बच्चों को इस तरह के सैंडविच बहुत पसंद आएंगे, क्योंकि मेरे बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं ये सैंडविच। कलर भी अच्छा आ रहा है हमारे सैंडविच का। फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी कैसी लगी आपको ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा कि कैसी लगी। हमारे वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।